बजाज प्लाटीना 100 के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाई जो की ब्रांड इस गाड़ी में बहुत सारे नए चेंजेस करने वाला है बाई जो की मुझे न्यूज मिल चुकी है बाई इस शोरूम के थुरू जो की आज आज आपको हम शेयर करने वाले हैं बाई बिल्कुल भी टाइम को वेश्ट नहीं करते हैं सीधे आते हैं मुद्धे पे इसमें जो है बाई अब ही आपको मिल जाता है हेलोजन का हिड लैंप लेकिन वो जो है बाई अब आपको मिल जाएगा LED का बाई जो की Columbia में बजाज पहले से देता है और बाई वो गारी इंडिया में बनती है लेकिन बाई इंडिया में सेल नहीं होती है तो बजाज जो है बाई इस गारी में अब आपको देगा LED के head lamp और बाई गारी का जो होगा console वो अब आपको मिल जाएगा platina में भी same ही जो की भाई मिलता था आपको 110 में अभी तक भाई वो अब आपको मिल जाएगा platina 100 में भी जो की भाई काफी अच्छा होने वाला है और भाई brand इस गारिम भाई आपको देगा बिल्कुल ही नए colors और बिल्कुल ही नए graphics जो की भाई काफी जादा attractive और काफी जादा eye catchy होने वाले हैं इसकी भाई जो होगी fairing भाई उसमें भी आपको minor से changes मिल सकते हैं जो की भाई confirm है की भाई जो platina है इसकी भाई जो sale figure है भाई वो एंडिया में अच्छी है अभी भी तो भाई बजा जो है sale को और जादा अच्छी करना चाहेगा तो इसकी भाई जो fairing है वो भी बजा change करेगा गाड़ी की भाई जो होंगे tail lamp और जो होंगे indicator उनमें भाई आपको कोई भी changes नहीं मिलने वाला है लेकिन भाई जो होगा shape उसमें आपको भाई definitely change मिल जाएगा और भाई इस गाड़ी में आपको मिल जाता है LED का DRL भाई वो तो आपको same मिलेगा front में आपको मिल जाते हैं telescopic के fork भाई पीछे आपको मिल जाते हैं twin shock absorber जो की आपको मिल जाते हैं twin spring के साथ वो भाई आपको भाई फ्रेंट में आपको मिल जाएगी disc भाई पीछे आपको मिल जाएगा drum और भाई इसमें जो है भाई company आपको देती है optional disc break का भी option तो भाई वो भी आपको मिल जाएगा और भाई रही बात भाई जो है ABS तो भाई उसका जो है 50-50 भाई चांस है कि आपको ABS मिले और ना मिले इसका भाई जो है tire भाई वो आपको same मिलने वाला भाई फ्रेंट में आपको मिल जाएगा 2.75 mm का tire भाई जो की होने वाला है tubeless पीछे आपको मिल जाएगा 3.00 mm का tire जो की भाई होने वाला है tubeless 17-inch के alloy wheel के साथ भाई टार के भाई profile में कोई भी changes नहीं मिलने वाले हैं इसका भाई जो है engine भाई वहाँ पे आपको मिल सकता है engine call जी हाँ भाई इसमें अब आपको मिल सकता है engine call भाई ये गारी जो है बहुत जादा खाली-खाली लगती है नीचे से तो भाई बजाज उसे भी update करने वाला है भाई इसका भाई जो होगा engine वह आपको मिल जाएगा 102 CC का भाई जो की आपको air cooled आपको भाई इसमें engine मिलेगा भाई जो भाई बजाज आपको F5 अगेरा कुछ भी नहीं देगा गाड़ी में आपको मिल जाएगा 8 BHP का power और भाई इसका जो torque है भाई वह आपको मिल जाएगा 8.3-4 NM का जो की brand इसमें आपको देगा single cylinder 4 speed gear भाई जिससे की ये गाड़ी आपको easily देगी 95 का top speed और भाई इसका जो होगा mileage वह आपको मिल जाएगा 60 plus जो की काफी अच्छा भाई उसमें mileage मिल जा रहा है और भजाज इस गाड़ी को launch करेगा इस साल के festival के season में तो आप लोग चाहो तो नई platina का weight कर लो जो की भाई आपको बहुत अच्छे changes के साथ मिल जाएगी और भाई ये काड़ी आपको लगभग मिलेगी इंडिया में जो है 65,000 रुपए की आसपास तक का एक शोरूम ड्रम वाले variant के साथ और भाई जो आएगा डिस्क भाई वो आपको मिल जाएगा 70,000 रुपए की आसपास तक का एक शोरूम तो भाई ये price confirm मत मान के चलना तो भाई जो वीडियो है इसे कर दो लाइक और भाई जो है चैनल इसे कर लो सब्सक्राइब तब तक के लिए बाई बाई जयाहिंग्रू वंदे मातरम बाई